वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। वैसे मैं हमेशा वेट करता हूं कि हॉलीवुड का कोई भी ट्रेलर आए तो मैं उसे हिंदी में जरूर देखूं। एंड thanks to Sony के उन्होंने Morbius का Hindi Trailer भी रिलीज कर दिया है। बात करें ट्रेलर की तो ट्रेलर में मजा तो बहुत आया, पर यह काफी कंफ्यूजिंग भी है, क्योंकि जिस तरीके से पूरे ट्रेलर में ईस्टर एग्स है वो इसे Marvel के साथ कनेक्ट तो करते हैं, पर किस यूनिवर्स वाले वो तो Sony ही जानता है। क्योंकि जब से सिल्वी ने कांड किया है और डॉक्टर स्ट्रेंज के नो वे होम की स्पेल, तब से मल्टीवर्स तो वैसे भी ऑफिशियली स्टार्ट हो चुका है। तो Marvel और Sony के आने वाले मूवीज या सीरीज में कब क्या कैसे होगा इसका कोई अता पता नहीं है, क्योंकि इसमें ऑस्कॉर्प की बिल्डिंग भी है जिसके ओनर नॉर्मन ऑसबॉर्न थे, ग्रीन गॉब्लिन वाले। उसी समय के स्पाइडरमैन की तस्वीर भी दीवार पर लगी है, टोबी मैगवायर वाले, पर उस पर मर्डरर लिखा है जो फार फ्रॉम होम की याद दिलाता है। और यहाँ टॉम हॉलैंड के फर्स्ट स्पाइडरमैन movie के villain की भी झलक देखने को मिलती है, जो मेरा डायलॉग मार रहा है,
हमारी मुलाकात होती रहेगी।
होगी होगी मुलाकात होगी। उसके अलावा डेली ब्यूगल का न्यूज़पेपर, उसमें अमेजिंग स्पाइडरमैन वाले राइनो की खबर और Morbius लास्ट में मैं हूँ वेनम बोलकर मजाक भी करता है। तो क्या Morbius अलग अलग यूनिवर्स में ट्रैवल करने वाला है या नो वे होम में डॉक्टर स्ट्रेंज के स्पेल का असर इस वाले film में भी दिखने वाला है? चलो ये तो movie देखने के बाद समझ में आ ही जाएगा। पर बात करें इसकी स्टोरी की तो माइकल Morbius खुद एक डॉक्टर कम साइंटिस्ट है, डॉक्टर स्ट्रेंज की तरह, और उसे एक रेयर ब्लड डिसीज है जो वो सालों की मेहनत के बाद भी ठीक नहीं कर पा रहा। तो अपने इलाज के लिए वो कुछ नया कुछ अलग करने की सोचता है डॉक्टर स्ट्रेंज की तरह, और शायद वो स्टडी और रिसर्च करके ये पता लगाएगा कि बैट्स पर एक्सपेरिमेंट करके उनके ब्लड ट्रांसफ्यूजन से वो अपने आप को ठीक कर सकता है। पर शायद कुछ गड़बड़ हो जाने की वजह से बैट्स की सारी पावर्स Morbius में आ जाती है, जिसमें रेडियो और साउंड फ्रीक्वेंसी को समझ पाना, night vision, echo location and even उसी इको पावर से उड़ पाना, सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ वगैरह वगैरह की शक्तियां Morbius को मिल जाती है। सही है यार, किसी को मकड़ी काटे तो वो स्पाइडरमैन बन जाता है, किसी को बैट काटे तो वो Batman. नहीं, Batman तो डीसी का है और उसे तो किसी बैट ने काटा भी नहीं। चलो शायद इसीलिए Morbius को उसी के नाम से आगे बढ़ाएंगे, Batman के नाम से नहीं। नहीं तो Morbius का नाम टेक्निकली Batman ही होना चाहिए था। बट एनीवेज, इसमें फिलहाल villain की प्रॉपरली कोई झलक नहीं दिखाई गई है। बट ट्रेलर के बीच में अगर आपने कुछ पढ़ा हो कि the line between hero and villain will be broken, तो शायद इसका villain खुद Morbius ही हो जो लास्ट में hero बन जाता हो, या हो सकता है कि उसके ही जैसे पावर्स अडॉप्ट करने वाला कोई दूसरा इंसान हो। वैसे कॉमिक्स में Morbius एक antihero के तौर पर ही सामने आया है। movie की स्टोरी, एक्शन सीक्वेंस और वीएफएक्स काफी अच्छा लग रहा है और साथ ही साथ इसकी हिंदी डबिंग भी। ये movie रिलीज की जाने वाली है 28 जनवरी को हिंदी, इंग्लिश, तमिल और तेलुगु में, यानी स्पाइडरमैन नो वे होम के रिलीज के बाद। हो सकता है कि नो वे होम के क्रेडिट वगैरह में Morbius का कोई जिक्र हो ताकि उसे भी मल्टीवर्स के साथ जोड़ा जा सके। तो करते हैं इस film का इंतजार और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।